हेलो फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग UPSSSSC PET Exam 2023 के 28 अक्टूबर की आल शिफ्ट में पूछे जा सकने वाले जीके जीएस व करंट अफेयर्स के संभावित महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। दोस्तों, ये वीडियो हमारा आपके प्रीवियस ईयर में पूछे गए प्रश्नों के लेवल व टेंस, इसके अलावा दोस्तों आपके सिलेबस को पूरी तरह से एनालाइज करके बनाया गया एक महत्वपूर्ण वीडियो है। तो दोस्तों, एग्जाम देने से पहले एक बार सॉल्व जरूर करें, क्वेश्चंस कम सॉल्व होने पर पुनः प्रश्नों का रिवीजन करें ताकि 28 अक्टूबर की आज शिफ्ट में आप लोग जीके जीएस व करंट अफेयर्स के टॉपिक से अच्छे से अच्छा स्कोर कर सकें। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग इन सभी संभावित महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों, क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, राष्ट्रीय एकता दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? करंट रिलेटेड महत्वपूर्ण दिवस से मोस्ट क्वेश्चन है दोस्तों, आपके सिलेबस में भी पूरी तरह से मेंशन किया गया है कि महत्वपूर्ण दिवस से भी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। राइट आंसर होगा इसका राष्ट्रीय एकता दिवस इकतीस अक्टूबर को मनाया जाता है। कब? इकतीस अक्टूबर को। अगला क्वेश्चन है, भरतनाट्यम किस राज्य का प्रसिद्ध शास्त्रीय नृत्य है? तो ये तमिलनाडु का है। कहाँ का है? तमिलनाडु का है। शास्त्रीय नृत्य और लोक नृत्य से एक या दो क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। थोड़ा सा चर्चा करेंगे डीपली यहाँ पे ताकि पूरा क्वेश्चन यहीं पे क्लियर हो सके। ध्यान दीजिएगा, कथकली, मोहिनीअट्टम दो शास्त्रीय नृत्य केरल के हैं, एक लोक नृत्य है ओणम, केरल से तीन है, ध्यान रखेंगे, बार बार पूछे जाते हैं। इसके अलावा भरतनाट्यम तमिलनाडु का हो गया, यक्षगान कर्नाटक का हो गया, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का हो गया, ओडिसी ओडिशा राज्य का हो गया, मणिपुरी मणिपुर राज्य का हो गया, बिहू असम का हो गया, सत्रिया भी असम का ही है, गरबा व डांडिया गुजरात का है, गिद्धा व भांगड़ा महाराष्ट्र का है, गिद्धा व भांगड़ा पंजाब का है, लावड़ी महाराष्ट्र का है, कथक उत्तर भारत या विशेषकर उत्तर प्रदेश का है। ये सारे ध्यान रखेंगे दोस्तों, तो आप लोगों के क्वेश्चंस यहाँ से मिस नहीं होंगे। इसके अलावा घूमर बार बार पूछा था जो कि राजस्थान का है। अगला क्वेश्चन, चाइना मैन शब्द का प्रयोग किस खेल से में किया जाता है? तो क्रिकेट में किया जाता है। किसमें? क्रिकेट में किया जाता है चाइना मैन शब्द का प्रयोग। अगला क्वेश्चन है, बादीपुर राष्ट्रीय अभ्यारण्य भारत के किस राज्य में स्थित है? तो कर्नाटक में है। नेक्स्ट है, दुधवा नेशनल पार्क भारत के किस राज्य में स्थित है? तो उत्तर प्रदेश में है। यूपी स्पेशल से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन, प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है? तो दूरी का है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आपके लेवल को एग्जाम में दोस्तों जो आपके क्वेश्चंस के लेवल हैं उनको पूरी तरह से ध्यान में रखने का प्रयास किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुद्रा राक्षस के लेखक कौन है? राइट आंसर होगा विशाख दत्त। प्राचीन पुस्तकों से भी क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में अंतरराष्ट्रीय साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? तो ये आठ सितंबर को मनाया जाता है। ये भी करंट रिलेटेड क्वेश्चन है। नेक्स्ट, मीनाक्षी मंदिर भारत के किस राज्य में स्थित है? तो ये मदुरई में है। अगला क्वेश्चन, दूध में, दूध से क्रीम निकालने में कौन सा बल का प्रयोग होता है? तो केंद्रीय बल है। ध्यान रखेंगे, बार बार पूछा गया, रिपीटेड क्वेश्चन है, बहुत सारे वन डे एग्जाम्स में पूछा गया है। दूध से क्रीम निकालने में कौन से बल का प्रयोग होता है? तो अपकेंद्रीय बल का प्रयोग होता है। नेक्स्ट, आंवले में कौन सा विटामिन प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? तो विटामिन सी है। विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या होता है ये आप लोग कमेंट करके बताएंगे। कमेंट जरूर कीजिए। कमेंट करने से क्या होता है, क्वेश्चंस को याद करते हैं, याद नहीं होते तो सर्च करते हैं, फिर उसे कमेंट में डालते हैं, उसके बाद कमेंट करते हैं। ऐसे उस क्वेश्चन से आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा दिनों तक प्रिपेयर रहते हैं। अगला क्वेश्चन, उज्जैन किस नदी के तट पर स्थित नगर है? तो क्षिप्रा नदी। नेक्स्ट, जनगणना 2011 के अनुसार न्यूनतम लिंगानुपात वाला राज्य कौन सा है? तो वो हरियाणा है। और अधिकतम लिंगानुपात की बात करें तो वो केरल का है। नेक्स्ट, जाकिर हुसैन का संबंध किस वाद्य से है? तो तबला वादक है। यहाँ से भी एक क्वेश्चन मिलेंगे, सारे क्वेश्चन यहीं पे ले आए दोस्तों हम। अगला क्वेश्चन है, बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन 2023 की मेजबानी किस देश ने की? तो फिजी ने की है। किसने? फिजी ने की है। करंट का मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट, भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है? तो भारत का महान्यायवादी होता है, जिसका वर्णन संविधान के अनुच्छेद 76 में है। राज्य का प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है ये आप लोग कमेंट करके बताएंगे। अगला क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो 28 दिसंबर 1885 को हुई थी। कहाँ पे? बंबई में हुई थी। और इसके प्रथम अधिवेशन में टोटल बहत्तर प्रतिनिधियों ने भाग लिया था। नेक्स्ट, सीमा सुरक्षा बल यानी कि एसएसबी की नई महिला महानिदेशक कौन बनी है? तो रश्मि शुक्ला है। नेक्स्ट, भारतीय अर्थव्यवस्था में सर्वाधिक योगदान किस क्षेत्र का है? तो तृतीय क्षेत्र का है, जिसे हम लोग सेवा क्षेत्र के नाम से भी जानते हैं। अगला क्वेश्चन है, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने वाला यंत्र है तो डायनेमो है। क्या है? डायनेमो है। नेक्स्ट, कपास की कृषि के लिए आदर्श मिट्टी मानी जाती है, कौन सी मिट्टी? काली मिट्टी। नेक्स्ट, काली मिट्टी को दोस्तों हम लोग रेगुर मिट्टी के नाम से भी जानते हैं, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे, पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीति आयोग के वर्तमान उपाध्यक्ष कौन है? तो सुमन के बेरी है। सीईओ की बात करें तो श्री बीवीआर सुब्रमण्यम है और नीति आयोग की स्थापना 1 जनवरी 2015 को हुई थी। नेक्स्ट, अमजद अली खान का संबंध किस वाद्य से है? तो सरोद वादक हैं। अगला क्वेश्चन, आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? राइट आंसर होगा स्वामी दयानंद सरस्वती ने। कहाँ पे दोस्तों? तो बंबई में। कब? 1875 में। नेक्स्ट, अस्थायी सेना की प्रथा किसने प्रारंभ की थी? स्टेटिक जीके का मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। राइट आंसर होगा अलाउद्दीन खिलजी ने। नेक्स्ट, प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो यानी कि पीआईबी के नए प्रमुख कौन बने हैं? तो मनीष देसाई हैं। अगला क्वेश्चन, चेचक के टीके की खोज किसने की थी? राइट आंसर होगा एडवर्ड जेनर ने। नेक्स्ट, भारत के किस राज्य की तटरेखा सर्वाधिक छोटी है? तो गोवा की है। गोवा राज्य सबसे छोटा है तो तटरेखा भी सबसे छोटी होगी। उसके बाद सबसे लंबी तटरेखा किस राज्य की है? तो गुजरात की है। नेक्स्ट, मोपला विद्रोह जो कि 1921 में हुआ था, सबसे पहले ध्यान रखेंगे कहाँ पे? तो केरल में। अगला क्वेश्चन है, ऑपरेशन फ्लड का संबंध किससे है? तो दुग्ध उत्पादन से है। अगला क्वेश्चन, जी सेवन शिखर सम्मेलन 2023 कहाँ आयोजित हुआ? तो हिरोशिमा जापान में किया गया। अगला क्वेश्चन है, संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार किसे नियुक्त किया गया था? तो वी एन राव को। कैबिनेट मिशन प्लान के दिन संविधान सभा का गठन किया गया था। कब दोस्तों? तो 9 दिसंबर 1946 को। उसके बाद ध्यान रखेंगे, संविधान निर्माण के समय विभिन्न समितियों का गठन किया गया था, जिसमें प्रारूप समिति मुख्य रूप से बार बार पूछा जाता है। इनके अध्यक्ष हैं डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। एक है कार्य निर्मात्री समिति या कार्य संचालन समिति, इसके अध्यक्ष हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। इसके अलावा संघ संविधान समिति व संघ शक्ति समिति, इनके अध्यक्ष हैं पंडित जवाहरलाल नेहरू। एक है प्रांतीय संविधान समिति, इनके अध्यक्ष थे दोस्तों कौन? सरदार वल्लभ भाई पटेल। ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। और संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार वी एन राव को नियुक्त किया गया था। अगला क्वेश्चन है, आर्थिक नियोजन किस सूची का विषय है? तो समवर्ती सूची का विषय है। भारतीय संविधान के अनुसूची सात में संघ सूची, राज्य सूची व समवर्ती सूचियों का वर्णन है। संघ सूची के विषयों पर कानून बनाने का अधिकार भारतीय संसद को है, राज्य सूची के विषयों पर कानून बनाने का अधिकार राज्य के विधानमंडल को है और समवर्ती सूची के विषयों पर कानून बनाने का अधिकार भारतीय संसद व राज्य विधानमंडल दोनों को है। लेकिन अगर किसी भी विषय पर दोनों के मध्य विवाद उत्पन्न होता है तो भारतीय संसद के द्वारा बनाए गए कानून मान्य होगा। आर्थिक नियोजन क्वेश्चन है, किस सूची का विषय है? तो ये समवर्ती सूची का विषय है। अगला क्वेश्चन, पाक जल डमरू मध्य निम्न में से किनको अलग करता है? तो भारत और श्रीलंका को। पाक से पाकिस्तान नहीं जाने हैं, पाक जलडमरू मध्य भारत और श्रीलंका को अलग करता है। नेक्स्ट है, वॉलीबॉल में कुल कितने खिलाड़ी होते हैं? तो छह खिलाड़ी होते हैं। नेक्स्ट, तुर्काने चहलगानी दल का निर्माण किसने किया था? राइट आंसर होगा इल्तुतमिश ने। अगला क्वेश्चन, संयुक्त राज्य अमेरिका का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो बेसबॉल है। क्या है? बेसबॉल है। नेक्स्ट, ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम क्या है? तो कैल्शियम हाइपोक्लोराइट है। नेक्स्ट, किस राज्य ने नंद बाबा दूध मिशन योजना शुरू की है? तो उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा शुरू किया गया है नंद बाबा दूध मिशन योजना। अगला क्वेश्चन है, बलवंत राय मेहता समिति का संबंध बताना है, तो त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था से है। इन्होंने ही त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था का अनुमोदन किया था, जो कि मान्य हुआ, जिनमें थे ग्राम पंचायत, क्षेत्र पंचायत, ब्लॉक व जिला पंचायत। सर्वप्रथम दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान के नागौर जिले से पंचायती राज व्यवस्था का शुभारंभ किया गया था। तिहत्तरवां संविधान संशोधन संबंधित है पंचायती राज व्यवस्था से, ये सभी बार बार पूछा जाता है। सब्सक्राइब करें दोस्तों आप हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES को इसी तरह के वीडियोस के लिए। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, आईसीसी विश्व टेस्ट चैंपियनशिप 2023 की विजेता टीम कौन है? तो ऑस्ट्रेलिया है। नेक्स्ट, भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण यानी कि यूडीआई का सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? तो अमित अग्रवाल को। किसे? अमित अग्रवाल को। नेक्स्ट, मिस अर्थ इंडिया 2023 का खिताब किसने जीता? प्रियन सेन आपका राइट आंसर होगा। Next, governor of the year 2023 का पुरस्कार किसे दिया गया? तो शक्तिकांत दास को। इस समय क्या है? आरबीआई के गवर्नर हैं और इन्हें गवर्नर ऑफ द ईयर 2023 से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट, बिजली के बल्ब का फिलामेंट किसका बना होता है? हाईलाइटेड क्वेश्चन है, टंगस्टन का। नेक्स्ट, नेपाल का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो वॉलीबॉल है। अगला क्वेश्चन, वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में कौन सी गैस पाई जाती है? तो नाइट्रोजन है। कौन सी? नाइट्रोजन है। इसके बाद ऑक्सीजन है, फिर आर्गन है, फिर कार्बन डाइऑक्साइड है। फोर्थ तक आप लोग ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी कि सीएजी की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। आगे चलेंगे हम लोग।
अगला क्वेश्चन दोस्तों, किस अनुच्छेद के तहत शिक्षा को मूल अधिकार बनाया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, मूल अधिकार से अनुच्छेद 21 ए है। 6 से 14 वर्ष के लिए दोस्तों जो शिक्षा है वो निःशुल्क किया गया। ये किस आर्टिकल में है? आर्टिकल 21 ए में है, जो कि मूल अधिकार माना जाता है। नेक्स्ट, शिव कुमार शर्मा किस वाद्य से संबंधित है? तो संतूर वादक हैं। ये कौन सा है? संतूर वादक है, ये भी ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन, आगरा शहर की स्थापना किसने की थी? राइट आंसर होगा सिकंदर लोदी ने। नेक्स्ट, जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2024 की अध्यक्षता कौन सा देश करेगा? तो ब्राजील के द्वारा किया जाएगा। देश की अध्यक्षता हम लोग जानते हैं कि भारत के द्वारा की गई है। नेक्स्ट, मौर्य शासक अशोक ने कलिंग पर कब आक्रमण किया था? दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में। हाईलाइटेड क्वेश्चन है, मौर्य शासक अशोक ने कलिंग पर कब आक्रमण किया था? दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संगीत का जनक किस वेद को माना जाता है? तो सामवेद को। नेक्स्ट, सेरीकल्चर का संबंध किससे है? तो रेशम कीट पालन से है। नेक्स्ट, मोनलम चेनमो उत्सव कहाँ मनाया जाता है? तो ये लद्दाख में मनाया जाता है। कहाँ पे? लद्दाख में। अगला क्वेश्चन है, नालंदा विश्वविद्यालय को किस शासक ने बनवाया था? तो कुमारगुप्त प्रथम ने बनवाया था। किसने? कुमारगुप्त प्रथम ने। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन है, भारत में प्रथम आम चुनाव कब संपन्न हुआ? तो सन उन्नीस सौ इक्यावन से बावन में। सन उन्नीस सौ इक्यावन से बावन में ध्यान रखेंगे, भारत में प्रथम आम चुनाव। नेक्स्ट, उपाधियों का अंत संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो आर्टिकल 18 में है, मूल अधिकार के अंतर्गत आता है दोस्तों, ध्यान रखेंगे। अनुच्छेद 14 से 18 समानता के अधिकार, उसी में आर्टिकल जो 18 है वो उपाधियों के अंत से संबंधित है, और अनुच्छेद 17 भी बार बार पूछा जाता है जो कि अस्पृश्यता के अंत से संबंधित है। नेक्स्ट, कोलकाता किस नदी के तट पर स्थित है? तो ये दोस्तों हुगली नदी के तट पर स्थित है। किस नदी के तट पर? हुगली नदी के तट पर। नेक्स्ट, पीतल किन दो धातुओं का मिश्रण है? तो तांबा और जस्ता का मिश्रण है। नेक्स्ट, मीनाक्षी सुंदरम पिल्लई किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित है? तो भरतनाट्यम से। भरतनाट्यम कहाँ का है? तो तमिलनाडु राज्य का एक शास्त्रीय नृत्य है। अगला क्वेश्चन, राज्यसभा के प्रत्येक सदस्य का कार्यकाल कितना होता है? तो छह वर्ष का होता है। हम लोग जानते हैं राज्यसभा का स्थायी सदन है, एक उच्च सदन है, और इनके प्रत्येक सदस्यों का कार्यकाल छह वर्ष का होता है। राज्यसभा विधान परिषद का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु सीमा तीस वर्ष, विधानसभा और लोकसभा के लिए पच्चीस वर्ष, राष्ट्रपति व राज्यपाल के लिए पैंतीस वर्ष। नेक्स्ट, किस रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है? तो लाल रंग का है। सबसे कम किसका होता है ये कमेंट करके बताएंगे। नेक्स्ट, समान नागरिक संहिता यानी कि यूसीसी से संबंधित अनुच्छेद कौन सा है? तो अनुच्छेद 44 है। समान से समान ध्यान रखेंगे, 44 समान नागरिक संहिता, ये राज्य के नीति निर्देशक तत्व जो कि जिसका वर्णन संविधान के अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन में है, इसमें जो आर्टिकल 44 है बार बार पूछा जाता है दोस्तों, ये समान नागरिक संहिता से संबंधित है। एक आर्टिकल 40 भी है जो कि पंचायती राज व्यवस्था के गठन का निर्देश देता है। दोनों ध्यान रखेंगे, क्वेश्चन पूछे जाते हैं 44 और 40। नेक्स्ट, तारपीन का तेल किस पेड़ से प्राप्त किया जाता है? तो चीड़ के पेड़ से। किस पेड़ से? चीड़ के पेड़ से। आगे चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन है दोस्तों, महावीर स्वामी ने अपने उपदेश किस भाषा में दिए? तो उन्होंने प्राकृत भाषा में दिया था। वह अगर हम लोग बौद्ध धर्म की बात करें, नहीं, महात्मा बुद्ध ने अपने उपदेश किस भाषा में दिए थे? तो उन्होंने पाली भाषा में दिया था। नेक्स्ट, गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? 5 मार्च 1931। मोस्ट इंपॉर्टेंट हाईलाइटेड क्वेश्चन है, गांधी इरविन समझौता 5 मार्च 1931, डेट वाइज भी दोनों ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट, भारतीय संविधान किस प्रकार की नागरिकता प्रदान करता है? तो एकल नागरिकता। नेक्स्ट, रिकेट्स रोग किस विटामिन की कमी से होता है? तो विटामिन डी की कमी से होता है। अगला क्वेश्चन, जैन धर्म के 24वें एवं अंतिम तीर्थंकर कौन थे? तो महावीर स्वामी थे। जैन धर्म में टोटल 24 तीर्थंकर हुए हैं। प्रथम तीर्थंकर ऋषभदेव थे, जिन्हें कि जैन धर्म का संस्थापक माना जाता है। जैन धर्म के 24वें एवं अंतिम तीर्थंकर महावीर स्वामी थे, जिन्हें कि जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। लास्ट क्वेश्चन इस सीरीज का, पूना समझौता सबसे पहले 1932 में हुआ था, ये ध्यान रखेंगे, बार बार पूछा था पूना समझौता कब हुआ था, तो 1932 में। अब किनके मध्य में हुआ था? तो गांधी और अंबेडकर के मध्य में। किनके? गांधी और अंबेडकर के मध्य में। तो ये थे दोस्तों इस सीरीज के टॉप एमसीक्यूज के प्रश्न, जिसको हम लोगों ने यहाँ पे सॉल्व किए हैं। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने सॉल्व किए होंगे और देखे होंगे कि यहाँ से आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़ें और चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियोस में। Thanks for watching.